आज हम लोग आपकी कक्षा बारह में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा रचित यमुना छवि के पांचवें पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य लिखना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह एक बार इस पद्यांश को पढ़ेंगे और इसमें जितने भी शब्द आए हुए हैं, जितने भी शब्द आए हुए हैं, पहले इन सभी शब्दों पर एक नज़र डालेंगे और यदि इनमें से किसी का भी अर्थ कठिन होगा तो पहले उसका सरल अर्थ देखेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में आए हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। मनु, मनु माने मानो, मनु माने मानो। जुग, जुग माने दो, जुग माने दो। पक्ष, देखिए पक्ष माने पक्ष, जिसको पाख भी कहते हैं। देखिए एक महीने में पंद्रह पंद्रह दिन के दो पक्ष होते हैं। एक को कृष्ण पक्ष यानी कि अंधियारा पक्ष कहते हैं, जिसमें चंद्रमा की किरण पृथ्वी पर धीरे धीरे कम हो जाती है और अमावस के दिन पृथ्वी पर चंद्रमा की किरण बिल्कुल भी नहीं आती है। और पंद्रह दिन का दूसरा पक्ष होता है जिसको शुक्ल पक्ष कहते हैं या उजाला पक्ष कहते हैं। इसमें जो चंद्रमा की किरणें हैं वो धीरे धीरे पृथ्वी पर बढ़ती जाती हैं और जो पूर्णिमा का दिन होता है, पंद्रहवां दिन होता है, तो चंद्रमा की जो किरण है वो पूरी तरह से पृथ्वी पर आती है, उजाला कर देती है। तो उसी पक्ष की बात हो रही है, दो पक्ष, ठीक है। प्रत्यक्ष, देखिए प्रत्यक्ष माने प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष या दिखाई देना, ठीक है, प्रत्यक्ष। होत मतलब होता है यानी कि दिखाई देता है, प्रत्यक्ष होता है, प्रत्यक्ष दिखाई देता है। मिटी, देखिए मिटी माने मिट जाता है या अदृश्य हो जाता है, मिट जाता है या अदृश्य हो जाता है, इसको साथ मिलेंगे जात, ठीक है। मिट जात मतलब अदृश्य हो जाता है या मिट जाता है। जमुन जल, जमुन जल मतलब यमुना का जल, यमुना का जल, ठीक है, जमुन जल, यमुना का जल। कै, कै माने या अथवा, या अथवा दोनों होता है, जैसा आप वाक्य में बैठाना चाहें। तारागण, तारागण मतलब तारागण यानी कि तारों का समूह, तारों का समूह। ठगन, ठगन मतलब ठगने के लिए। आप जानते हैं, आप इस शब्द का प्रयोग भी करते हैं कि मैंने उसको ठग दिया, उसने मुझे ठग दिया, तो ठगन मतलब ठगने के लिए। लुकत, लुकत मतलब लुकाना, जिसको आप छिपना कहते हैं, तो छिपना, ठीक है, लुकत मतलब छिपना। प्रगटत, प्रगटत मतलब दिखाई देना, प्रगटत मतलब दिखाई देना। शशि, शशि माने शशि यानी कि चंद्रमा, चंद्रमा, ठीक है।
अविकल, अविकल मतलब पूर्ण, अविकल माने पूर्ण, ठीक है। कै ऊपर भी आ चुका है, या अथवा, या अथवा। कालिंदी, कालिंदी यमुना का पर्यायवाची है तो यमुना, कालिंदी माने यमुना। नीर माने जल या पानी, जो आपको अच्छा लगे। तरंग सरल है, पानी में तरंग उठती है, यमुना के जल में तरंग उठती है, तो ऐसे ही रहेगा। जीतो, जीतो मतलब जितनी या जितने, जैसा वाक्य में बैठे, ठीक है। उपजावत, उपजावत मतलब उत्पन्न होती है, उपजावत माने उत्पन्न होती है। तितनो ही मतलब उतने ही, तितनो ही मतलब उतने ही। धर मतलब धारण करके, धर मतलब धारण करके। रूप सरल है तो ऐसे ही रहेगा, रूप धारण करके। मिलन मतलब मिलने, मिलन मतलब मिलने। हित माने के लिए, हित माने के लिए, तो जब दोनों को साथ बोलेंगे मिलन हित तो मिलने के लिए, मिलन हित मतलब मिलने के लिए। तासो मतलब उससे, तासो मतलब उससे, किससे आपको व्याख्या में समझ में आ जाएगा। धावत मतलब दौड़ती है, धावत माने दौड़ती है। कै इसके पहले भी आ चुका है, या अथवा, या अथवा बहुत सरल है। रजत माने चांदी, रजत माने चांदी। चकई, चकई मत, मतलब कि जो आ, चकरी होती है, ऐसी जो नाचती है चकई, वही, ठीक है, तो चकई। चलत सरल है, कोई दिक्कत नहीं, चलत मतलब चल रही हो, चलत माने चल रही हो। कै, कै माने या अथवा, पहले भी आ चुका, कई बार आ चुका है, ठीक है। फुहार सरल है, आप जानते हैं जब पानी फेंकता है तो हम फुहारा कहते हैं, तो वही फुहार, ठीक है। जल सरल है। उच्छरत, उच्छरत मतलब उछड़ना, उच्छरत मतलब उछड़ना, ठीक है। कै या अथवा। निशिपति, निशिपति माने चंद्रमा, निशिपति माने चंद्रमा। मल्ल, मल्ल मतलब पहलवान, मल्ल मतलब पहलवान। अनेक सरल है, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे ही रहेगा। विधि, विधि मतलब विधि प्रकार तरीका, विधि प्रकार तरीका तीनों होता है, जैसा आप बैठा सकें। आप कहते हैं ना कई विधियों से, तो वही विधि। उठी बैठत, उठ बैठत मतलब उठक बैठक, यानी उठता है और बैठता है। आप दंड करते हैं ना, कसरत करते हैं, उठते बैठते हैं, तो वही उठत बैठत, ठीक है। कसरत सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। करत मतलब कर रहा हो, करत मतलब कर रहा हो, उठक बैठक कर रहा हो। तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन व्याख्या सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे।
तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका संदर्भ लिख लेते हैं। आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित यमुना छवि शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग लिख लेते हैं। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने यमुना के जल में पड़ने वाले चंद्रमा के प्रतिबिंब का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि कहते हैं, मनु जुग पक्ष प्रत्यक्ष होत मिट जात जमुन जल। प्रस्तुत पद्यांश में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर, कहते हैं कि यमुना के जल में, जमुन जल, यमुना के जल में कभी चंद्रमा का प्रतिबिंब दिखाई देता है और कभी, इतना भाव के अनुसार अपने से जोड़िए, कभी चंद्रमा का प्रतिबिंब दिखाई देता है और कभी अदृश्य, मिट अदृश्य हो जाता है, जात अदृश्य हो जाता है, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है। फिर इतना भाव के अनुसार वाक्य को पूरा करने के लिए अपनी तरफ से जोड़िए, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो, मनु मानो दोनों, जुग दोनों, मानो दोनों पक्ष, पक्ष पक्ष, मानो दोनों पक्ष यमुना के जल में मिलकर, यमुना के जल में मिलकर एक हो जाते हैं, प्रत्यक्ष होत एक हो जाते हैं। फिर वाक्य को और अच्छा बनाने के लिए थोड़ा सा अपनी तरफ से जोड़ के लिखना पड़ेगा। अर्थात कवि के कहने का तात्पर्य है कि जब चंद्रमा अदृश्य हो जाता है तब ऐसा प्रतीत होता है मानो कृष्ण पक्ष यानी अंधियारा पक्ष, मानो कृष्ण पक्ष आ गया है। और जब चंद्रमा दिखाई देता है तब ऐसा प्रतीत होता है मानो कृष्ण पक्ष समाप्त हो गया है। ठीक है, चलिए एक बार फिर से इस लाइन की व्याख्या को देखते हैं।
देखिए, सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा लिख लेंगे। क्या लिखेंगे ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर। कहते हैं कि यमुना के जल में चंद्रमा का प्रतिबिंब कभी दिखाई देता है और कभी अदृश्य हो जाता है, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो दोनों पक्ष यमुना के जल में मिलकर, यमुना के जल में मिलकर एक हो गए हैं। अर्थात मैंने कहा और अपने से जोड़ना है, अर्थात कवि के कहने का तात्पर्य है कि जब चंद्रमा अदृश्य हो जाता है तब ऐसा प्रतीत होता है मानो कृष्ण पक्ष आ गया है, और जब चंद्रमा दिखाई देता है तब ऐसा प्रतीत होता है मानो कृष्ण पक्ष समाप्त हो गया है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे कवि कहते हैं, कय तारागण ठगन लुकत प्रगटत शशि अविकल। बहुत ही सरल लाइन है। आगे कवि कहते हैं अथवा, कै अथवा तारागणों को, तारागण तारागणों को ठगने के लिए, ठगन ठगने के लिए, अथवा तारागणों को ठगने के लिए चंद्रमा, शशि चंद्रमा कभी पूर्ण रूप से अविकल, पूर्ण रूप से, कभी पूर्ण रूप से छिप जाता है तो कभी दिखाई देता है, प्रगटत दिखाई देता है। ठीक है, चलिए एक बार फिर से इस लाइन की व्याख्या को देखिए, बहुत ही सरल है। कवि कहते हैं अथवा तारागणों को ठगने के लिए चंद्रमा कभी पूर्ण रूप से छिप जाता है और कभी दिखाई देता है। ठीक है, चलिए अगली लाइन को देखते हैं। देखिए पूर्ण विराम इसलिए नहीं लगा रहे हैं क्योंकि वाक्य इस तरह से बन रहा है, कभी ये लगता है, कभी ये लगता है, कभी ये लगता है, तो सीधे सीधे हम लोग ऐसे बोलेंगे। चलिए तीसरी लाइन देखते हैं। आगे कवि कहते हैं कय कालिंदी नीर तरंग जितो उपजावत। आगे कवि कहते हैं अथवा, अथवा यमुना के, कालिंदी यमुना के जल में, नीर जल में, अथवा यमुना के जल में जितनी, जितो जितनी तरंगे, जितनी तरंगे उत्पन्न होती हैं, चंद्रमा, अपने से जोड़ लीजिए, चंद्रमा उतने ही रूप धारण करके उससे तासो, उससे तासो माने उससे मिलने के लिए दौड़ता है। ठीक है, चलिए दोनों लाइन की व्याख्या को एक बार फिर से देखते हैं। कवि कहते हैं अथवा यमुना नदी के जल में जितनी तरंगे उत्पन्न होती हैं, चंद्रमा उतने ही रूप धारण करके उससे मिलने के लिए दौड़ता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। आगे कवि कहते हैं कय बहुत रजत चकई चलत कय फुहार जल उच्छरत। बहुत ही सरल लाइन है। आगे कवि कहते हैं अथवा बहुत सारी या बहुत सी चांदी की रजत चांदी की चकई जल में चल रही है, अथवा कै अथवा फुहार के रूप में, फुहार फुहार के रूप में जल उछल रहा है, उछलत उछल रहा है। चलिए इस लाइन को फिर से देखिए। कवि कहते हैं अथवा बहुत सी चांदी की चकई जल में, जोड़ लीजिए, जल में चल रही है, अथवा फुहार के रूप में जल उछल रहा है। अथवा, इस लाइन को पढ़ लेते हैं फिर व्याख्या करते हैं। कवि आगे कहते हैं कै निशिपति मल्ल अनेक विधि उठ बैठत कसरत करत। बहुत ही सरल लाइन है। आगे कवि कहते हैं अथवा चंद्रमा पहलवानी करने के लिए, पहलवानी मल्ल पहलवानी करने के लिए अनेक प्रकार से उठक बैठक, उठित बैठक, उठ बैठक मतलब उठक बैठक करते हुए कसरत कर रहा है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए एक बार मैं जल्दी से पूरी व्याख्या बोलता हूँ ताकि रिदम बन जाए, एक वाक्य का जो तारतम्य है वो आपको समझ में आ जाए। देखिए सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा लिख लेंगे जैसा मैंने बताया है। प्रस्तुत पद्यांश में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर। कहते हैं कि यमुना के जल में कभी चंद्रमा का प्रतिबिंब दिखाई देता है और कभी अदृश्य हो जाता है, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो दोनों पक्ष यमुना के जल में मिल करके एक हो गए हैं।
अर्थात कवि के कहने का तात्पर्य है कि जब चंद्रमा अदृश्य हो जाता है तब ऐसा प्रतीत होता है मानो कृष्ण पक्ष आ गया है, और जब चंद्रमा दिखाई देता है तब ऐसा प्रतीत होता है मानो कृष्ण पक्ष समाप्त हो गया हो। अथवा तारागणों को ठगने के लिए चंद्रमा कभी पूर्ण रूप से छिप जाता है और कभी दिखाई देता है। अथवा यमुना के जल में जितनी तरंगें उत्पन्न होती हैं चंद्रमा उतने ही रूप धारण करके उससे मिलने के लिए दौड़ता है। अथवा बहुत सारी चांदी की चकई जल में चल रही हैं, अथवा फुहार के रूप में जल उछल रहा है, अथवा चंद्रमा पहलवानी करते हुए अनेक प्रकार से उठक बैठक करता हुआ कसरत कर रहा है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश का काव्य सौंदर्य देख लेते हैं। देखिए, यदि हम लोग इस पद्यांश में रस की बात करें तो श्रृंगार रस है, छंद छप्पय है। यदि अलंकार देखा जाए तो अनुप्रास, उत्प्रेक्षा, रूपक, दृष्टांत और मानवीकरण, इतने अलंकार हैं। कहाँ पर हैं चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, जब आप यहाँ पर देखते हैं तो जात जमुन तो ज ज ज अनुप्रास अलंकार। अब यहाँ पर देखिए तारागण ठगन में न न, लुकत प्रगटत में त त, तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार हमको दिख जाता है। ऐसे ढूंढेंगे तो आपको और जगह मिल जाएगा, ठीक है। तो अनुप्रास हो गया। अब देखिए यहाँ पर मनु, मनु आपको पता है जहाँ पे मनु मानो जनु जानो जनहु ज्यों ऐसे आता है तो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, तो यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। अब यहाँ पर चंद्रमा को पहलवान माना गया है कि निष्पति रूपी पहलवान, तो यहाँ पे रूपक अलंकार है, है ना। तो इस तरह से हमको यहाँ पर और चंद्रमा का मानवीकरण भी यहाँ पर मिल जाता है, क्योंकि चंद्रमा को पहलवान कहा जा रहा है, चंद्रमा आदमी तो है नहीं, तो यहाँ पर हमको मानवीकरण अलंकार भी मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यदि भाषा की बात की जाए तो इस पद्यांश की जो भाषा है वो ब्रज है, शैली इसकी मुक्तक है, गुण इसमें माधुर्य है, और यदि शब्द शक्ति की बात करें तो शब्द शक्ति इसमें लक्षणा है।